जीके मस्ती एमएस में आपका फिर एक बार स्वागत है। एनसीईआरटी भारत के भूगोल में चौथा अध्याय जो आप लोगों ने अध्ययन किया, उसका दूसरा भाग देखा, जिसमें हम लोगों ने जलवायु से संबंधित सिद्धांत देखे। आज दक्षिण पश्चिमी मानसून के बारे में पढ़े पढ़ेंगे। उसके बाद मानसून का निवर्तन यानी मानसून की विशेषताएं भी देखेंगे, मानसून का निवर्तन भी देखेंगे यानी वापसी, और उसके बाद में देखेंगे मानसून विच्छेद। इतने टॉपिक आज कंप्लीट होंगे। दक्षिण पश्चिमी मानसून। सामान्यतः भारत में मानसून का समय जून से सितंबर तक रहता है। इस समय उत्तर पश्चिमी भारत एवं पाकिस्तान में निम्न वायुदाब का क्षेत्र बन जाता है। अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र यानी आईटीसीजेड उत्तर की ओर खिसकता हुआ शिवालिक पर्वत पर के पार चला जाता है। इसके कारण भारतीय उपमहाद्वीप के ऊपर सिंधु गंगा मैदान में एक लंबाकार निम्न दाबी मेखला का निर्माण होता है, जिसे मानसून गर्त कहते हैं। इस निम्न दाब को भरने के लिए दक्षिणी गोलार्ध में चलने वाली दक्षिण पूर्वी व्यापारिक पवनें विषुवत रेखा को पार कर पूर्व की ओर मुड़ जाती हैं। फेरल के नियमानुसार ऐसा ही है तथा दक्षिणी पश्चिमी मानसूनी पवन का रूप ले लेती हैं। भारत में दक्षिण पश्चिमी मानसून की उत्पत्ति का संबंध उष्ण पूर्वी जेट स्ट्रीम से है। दक्षिण पश्चिमी मानसून भारत में सर्वप्रथम अंडमान एवं निकोबार तट पर 25 मई को पहुंचता है। फिर 1 जून को चेन्नई व तिरुवनंतपुरम तक पहुंचता है। 5 से 10 जून के बीच कोलकाता एवं मुंबई को छूता है। 10 से 15 जून के बीच पटना, अहमदाबाद, नागपुर तक पहुंचता है और 15 जून के बाद लखनऊ, दिल्ली, जयपुर जैसे शहरों में पहुंचता है। प्रायद्वीपीय भारत में दस्तक देने के बाद दक्षिण पश्चिम मानसून दो शाखाओं में बट जाता है। नंबर एक अरब सागरीय शाखा और नंबर दो बंगाल की खाड़ी वाली शाखा। ये है दक्षिण पश्चिमी मानसून के आगमन की सामान्य तिथियां, देख लीजिएगा मैप में।
अब जो दो भागों में बट जाता है अरब सागर की मानसूनी पवनें देखिएगा पहले, जो अरब सागर की शाखा है। अरब सागर से उत्पन्न होने वाली मानसूनी पवनें आगे पुनः तीन शाखाओं में बट जाती हैं। नंबर एक, इसकी एक शाखा को पश्चिमी घाट रोकते हैं। ये पवनें पश्चिमी घाट की ढलानों पर नौ से नौ सौ से बारह सौ मीटर की ऊंचाई तक चढ़ती हैं। अतः ये पवनें तत्काल ठंडी होकर सह्याद्रि की पवनाभिमुखी ढाल तथा पश्चिम तटीय मैदान पर 250 से 400 सेंटीमीटर के बीच भारी वर्षा करती है। पश्चिमी घाट को पार करने के बाद ये पवनें नीचे उतरती हैं और गर्म होने लगती हैं। इससे इन पवनों की आर्द्रता में कमी आ जाती है। परिणाम स्वरूप पश्चिमी घाट के पूर्व में इन पवनों से नामात्र की वर्षा का यह क्षेत्र वृष्टि छाया क्षेत्र कहलाता है। नंबर दो, अरब सागर से उठने वाली मानसून की दूसरी शाखा मुंबई के उत्तर में नर्मदा और तापी नदियों की घाटियों से होकर मध्य भारत में दूर तक वर्षा करती है। छोटा नागपुर पठार में इस शाखा से 15 सेंटीमीटर वर्षा होती है। यहाँ यह गंगा के मैदान में प्रवेश कर जाती है और बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसून की शाखा से मिल जाती है। और इस मानसून की तीसरी शाखा सौराष्ट्र प्रायद्वीप और कच्छ से टकराती है। वहाँ से यह अरावली के साथ साथ पश्चिमी राजस्थान को पार कर जाती है और बहुत ही कम वर्षा करती है। पंजाब और हरियाणा में या बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसून की शाखा से मिल जाती है। ये दोनों शाखाएँ एक दूसरे के सहारे प्रबलित होकर पश्चिमी हिमालय विशेष रूप से धर्मशाला में वर्षा करती है। ये तो अरब शाखा, अरब सागर की शाखा थी। अब बंगाल की खाड़ी की मानसून पवनें। बंगाल की खाड़ी की मानसून पवनों की शाखा म्यांमार के तट तथा दक्षिण पूर्वी बांग्लादेश के कुछ भागों से टकराती हैं। किंतु म्यांमार के तट पर स्थित अराकान पहाड़ियाँ इस शाखा के एक बड़े हिस्से को भारतीय उपमहाद्वीप की ओर विक्षेपित कर देती हैं। इस प्रकार मानसून पश्चिम बंगाल और बांग्लादेश में दक्षिण पश्चिमी दिशा की अपेक्षा दक्षिणी व दक्षिण पूर्वी दिशा से प्रवेश करता है। यहाँ से यह शाखा हिमालय पर्वत तथा भारत के उत्तर पश्चिम में स्थित तापीय निम्न दाब के प्रभाव से दो भागों में बट जाती है।
इसकी एक शाखा गंगा के मैदान के साथ साथ पश्चिम की ओर बढ़ती है और पंजाब के मैदान तक पहुंचती है। इसकी दूसरी शाखा उत्तर व उत्तर पूर्व में ब्रह्मपुत्र घाटी में बढ़ती है। यह शाखा वहाँ विस्तृत क्षेत्रों में वर्षा करती है। इसकी एक उपशाखा मेघालय में गारो शिखर पर स्थित मासिनराम में वर्षा करती है, जो विश्व की सर्वाधिक औसत वार्षिक वर्षा प्राप्त करता है। तमिलनाडु तट वर्षा ऋतु में शुष्क क्यों रह जाता है? इसके लिए दो कारण है उत्तरदायी है। तमिलनाडु तट वर्षा ऋतु में शुष्क क्यों रह जाता है, इसके दो कारण हैं। नंबर एक कारण यह है कि तमिलनाडु तट बंगाल की खाड़ी की मानसूनी पवनों के समांतर पड़ता है, मानसूनी पवनों के समांतर पड़ता है। दूसरा कारण यह है कि यह दक्षिण पश्चिमी मानसून की अरब सागर शाखा के वृष्टि क्षेत्र में स्थित है। ये ही कारण है कि तमिलनाडु तट वर्षा ऋतु में शुष्क रह जाता है। आगे हेडिंग है मानसूनी वर्षा की विशेषताएं। देखिए, पहली विशेषता तो ये है कि दक्षिण पश्चिमी मानसून से प्राप्त होने वाली वर्षा मौसमी है, जो जून से सितंबर के दौरान होती है। मानसूनी वर्षा मुख्य रूप से उच्चावच अथवा भू आकृति द्वारा नियंत्रित होती है। उदाहरण के तौर पर पश्चिमी घाट की पवना अभिमुखी ढाल 250 सेंटीमीटर से अधिक वर्षा करती है। इसी प्रकार उत्तर पूर्वी राज्यों में होने वाली भारी वर्षा के लिए भी वहाँ की पहाड़ियाँ और पूर्वी हिमालय उत्तरदायी हैं। समुद्र से बढ़ती दूरी के साथ मानसूनी वर्षा में घटने की प्रवृत्ति पाई जाती है। दक्षिण पश्चिम मानसून अवधि में कोलकाता में 119 सेंटीमीटर, पटना में 105 सेंटीमीटर, इलाहाबाद में छिहत्तर सेंटीमीटर तथा दिल्ली में छप्पन सेंटीमीटर वर्षा होती है। किसी एक समय में मानसूनी वर्षा कुछ दिनों तक लगातार होती है तथा इनके बीच कुछ सूखे अंतराल भी आते हैं, जिन्हें विभंग या विच्छेद कहा जाता है। वर्षा के इन विच्छेदों का संबंध उन चक्रवाती आबदाबों से है जो बंगाल की खाड़ी के शीर्ष पर बनते हैं और मुख्य भूमि में प्रवेश कर जाते हैं। इन आबदाबों की बारंबारता और गहनता के अतिरिक्त इनके द्वारा अपनाए गए मार्ग भी वर्षा के स्थानिक वितरण को निर्धारित करते हैं। ग्रीष्मकालीन वर्षा मूसलाधार होती है, जिससे बहुत सा पानी बह जाता है और मिट्टी का अपरदन होता है।
भारत की कृषि प्रधान अर्थव्यवस्था में मानसून का अत्यधिक महत्व है, क्योंकि देश में होने वाली कुल वर्षा का तीन चौथाई भाग दक्षिण पश्चिमी मानसून से प्राप्त होता है। मानसूनी वर्षा का स्थानिक वितरण भी असमान है, जो 12 सेंटीमीटर से 250 सेंटीमीटर के बीच वितरित है। कई बार पूरे देश में या इसके एक भाग में वर्षा का आरंभ काफ़ी देर से होता है। साथ ही कई बार वर्षा सामान्य समय से पहले समाप्त हो जाती है। इससे खरीफ फसलों को तो नुकसान पहुंचता ही है, शीतकालीन फसलों को बोने में भी कठिनाई आती है। तो ये तो मानसूनी विशेषताएं हैं। अब मानसून का निवर्तन यानी वापसी कैसे होती है? देखिए, मानसून के पीछे हटने या लौटे जाने को मानसून का निवर्तन कहा जाता है। सितंबर के आरंभ से उत्तर पश्चिमी भारत से मानसून पीछे हटने लगता है और मध्य अक्टूबर तक यह दक्षिणी भारत को छोड़ शेष समस्त भारत से निवर्तित हो जाता है। लौटती हुई मानसूनी पवनें बंगाल की खाड़ी से जलवाष्प ग्रहण करके उत्तर पूर्वी मानसून के रूप में तमिलनाडु में वर्षा करती है। मानसून के निवर्तन की ऋतु, मानसून के निवर्तन की ऋतु ये हेडिंग है अगली, इसी में मतलब मानसून का निवर्तन में ऋतु क्या होती है। अक्टूबर एवं नवंबर का महीना ग्रीष्म वर्षा ऋतु से शीत ऋतु में परिवर्तन का काल होता है, जिसे मानसून के निवर्तन की ऋतु या मानसून की वापसी भी कहा जाता है। अक्टूबर एवं नवंबर का महीना ग्रीष्म वर्षा ऋतु से शीत ऋतु में परिवर्तन का काल होता है, जिसे मानसून के निवर्तन की ऋतु या मानसून की वापसी भी कहा जाता है। सितंबर के अंत में सूर्य के दक्षिणायन होने की स्थिति में गंगा के मैदान पर स्थित निम्न वायुदाब की द्रोणी भी दक्षिण की ओर खिसकना आरंभ कर देती है। इससे दक्षिण पश्चिमी मानसून कमजोर पड़ने लगता है। अक्टूबर नवंबर के दौरान दक्षिण की तरफ सूर्य की आभासी गति के कारण मानसून गर्त या निम्न दाब वाला गर्त उत्तरी मैदानों के ऊपर शिथिल हो जाता है। धीरे धीरे उच्च दाब प्रणाली इसका स्थान ले लेती है। दक्षिण पश्चिमी मानसून शिथिल हो जाती है तथा धीरे धीरे पीछे की ओर हटने लगती है। अक्टूबर के प्रारंभ में मानसूनी पवनें उत्तर के मैदान से हट जाती हैं। अक्टूबर से दिसंबर माह के मध्य दक्षिण भारत में उत्तर पूर्व मानसून का मौसम रहता है, जो मुख्य रूप से आंध्र प्रदेश यानी रायलसीमा व तमिलनाडु में सक्रिय रहता है। यह तमिलनाडु की मुख्य वर्षा वाली अवधि होती है। इसी मानसून के समय 26 दिसंबर 2004 को तमिलनाडु के तटीय क्षेत्रों में सुनामी आई थी। मानसून की वापसी अपेक्षाकृत एक क्रमिक प्रक्रिया है। समझा सकते हैं आप?
मानसून की वापसी अपेक्षाकृत एक क्रमिक प्रक्रिया है जो सितंबर के पहले सप्ताह में पश्चिमी राजस्थान से मानसून के लौटने के साथ प्रारंभ होती है। इस महीने के अंत तक मानसून राजस्थान, गुजरात, पश्चिमी गंगा मैदान तथा मध्यवर्ती उच्च भूमियों से लौट चुका होता है। अक्टूबर के आरंभ में बंगाल की खाड़ी के उत्तरी भागों में स्थित हो जाता है तथा नवंबर के शुरू में यह कर्नाटक और तमिलनाडु की ओर बढ़ जाता है। दिसंबर के मध्य तक निम्न वायुदाब का केंद्र प्रायद्वीप से पूरी तरह से हट चुका होता है। उच्च तापमान एवं आर्द्रता वाली अवस्था के कारण दिन का मौसम असहनीय हो जाता है। इसे सामान्यतः कौर की उमस या कार्तिक मास की उमस के नाम से जाना जाता है। अक्टूबर ऊष्मा, अगला टॉपिक है अक्टूबर ऊष्मा। ये है दक्षिण पश्चिमी मानसून के निवर्तन की सामान्य तिथियां। अक्टूबर की उमस ऊष्मा। अक्टूबर में सूर्य के दक्षिणायन होने से सूर्य ताप की मात्रा घटती है, परंतु धरातल में अवशोषित ऊष्मा दीर्घ तरंगी विकिरण के रूप में निष्पन्न होती है। निष्पन्न मतलब रिलीज होती है या विकिरण संपर्क में आने वाली वायु को गर्म करती है। चूंकि मृदा में आर्द्रता अधिक होती है, इसीलिए वायु में भी आर्द्रता की मात्रा बढ़ जाती है, जिससे दम घोटूपन उत्पन्न होता है। अक्टूबर के उत्तरार्ध में विशेषकर उत्तर भारत में तापमान तेजी से गिरने लगता है। तापमान में यह गिरावट उत्तरी भारत में विशेष तौर पर देखी जाती है। मानसून निवर्तन की ऋतु में उत्तरी भारत में शुष्क मौसम होता है, जबकि प्रायद्वीप के पूर्वी भाग में वर्षा होती है। उत्तरी भारत से जब मानसून लौटने लगता है तो प्रारंभ में तापमान में थोड़ी सी वृद्धि होने लगती है। मानसून के लौटने के साथ साथ उत्तर पश्चिम में विस्तृत निम्न दाब का क्षेत्र बंगाल की खाड़ी की ओर बढ़ने लगता है। इस समय आकाश स्वच्छ हो जाता है। उत्तरी मैदान में वर्षा की मात्रा सामान्यतः पूर्व से पश्चिम की ओर घटती जाती है। नवंबर के प्रारंभ में उत्तर पश्चिम भारत के ऊपर निम्न दाब वाली अवस्था बंगाल की खाड़ी पर स्थानांतरित हो जाती है। यह स्थानांतरण चक्रवाती निम्न दाब से संबंधित होता है, जो कि अंडमान सागर के ऊपर उत्पन्न होता है। ये चक्रवात सामान्यतः भारत के पूर्वी तट को पार करते हैं, जिनके कारण व्यापक क्षेत्र में भारी वर्षा होती है।
ये उष्ण कटिबंधीय चक्रवात प्रायः विनाशकारी होते हैं। गोदावरी, कृष्णा एवं कावेरी नदियों के सघन आबादी वाले डेल्टा प्रदेशों में अक्सर चक्रवात आते हैं, जिसके कारण बड़े पैमाने पर जान एवं माल की क्षति होती है। कभी कभी ये चक्रवात उड़ीसा, पश्चिम बंगाल एवं बांग्लादेश के तटीय क्षेत्रों में भी पहुँच जाते हैं। कोरोमंडल तट पर अधिकतर वर्षा इन्हीं चक्रवातों तथा अवदाबों से होती है। कुछ चक्र कुछ चक्रवातीय तूफान पश्चिम बंगाल, बांग्लादेश और म्यांमार के तट से भी टकराते हैं। ऐसे चक्रवाती तूफान अरब सागर में कम उठते हैं। लौटती हुई मानसूनी पवनें बंगाल की खाड़ी से जलवाष्प ग्रहण करके उत्तर पूर्वी मानसून के रूप में तमिलनाडु में वर्षा कराती हैं। यहाँ अक्टूबर और नवंबर वर्ष के सबसे अधिक वर्षा वाले महीने होते हैं। मानसून और भारत का आर्थिक जीवन। देखिए, मानसून वह धुरी है जिस पर समस्त भारत का जीवन चक्र घूमता है, क्योंकि भारत की लगभग पैंसठ प्रतिशत आबादी भरण पोषण के लिए कृषि पर निर्भर है, जो मुख्यतः दक्षिण पश्चिमी मानसून पर आधारित है। मानसूनी जलवायु की क्षेत्रीय विभिन्नता अनेक प्रकार की फसलों को उगाने में सहायक है। वर्षा की परिवर्तनीयता देश के कुछ भागों में सूखा अथवा बाढ़ का कारण बनती है। भारत में कृषि की समृद्धि वर्षा के सही समय पर आने तथा उसके पर्याप्त वितरण पर निर्भर करती है। यदि वर्षा नहीं होती तो कृषि पर इसका बुरा प्रभाव पड़ता है, विशेष रूप से उन क्षेत्रों में जहाँ सिंचाई के साधन विकसित नहीं है। मानसून का अचानक प्रस्फोट देश के व्यापक क्षेत्रों में मृदा अपरदन की समस्या उत्पन्न कर देता है। उत्तर भारत में शीतोष्ण कटिबंधीय चक्र वातों द्वारा होने वाली शीतकालीन वर्षा रबी की फसलों के लिए अत्यंत लाभकारी सिद्ध होती है। भारतीय जलवायु की क्षेत्रीय विभिन्नता भोजन, वस्त्र और आवासों की विविधता में परिलक्षित होती है। तो ये तो मानसून और भारत का आर्थिक जीवन था। अब है मानसून विच्छेद। मानसून विच्छेद क्या है? देखिए, दक्षिण पश्चिम मानसून काल में एक बार कुछ दिनों तक वर्षा होने के बाद यदि एक, दो या कई सप्ताह तक वर्षा ना हो तो उसे मानसून विच्छेद अथवा वर्षा में विराम कहा जाता है। इस प्रकार इसमें आर्द्र एवं शुष्क दोनों तरह के अंतराल होते हैं। दूसरे शब्दों में मानसूनी वर्षा एक समय में कुछ दिनों तक ही होती है। इनमें वर्षा रहित अंतराल भी होते हैं। मानसून में आने वाले इस विराम के कारण मानसून का गर्त एवं अक्ष उत्तर या दक्षिण की ओर खिसकता रहता है, जिसके कारण वर्षा का स्थानिक वितरण निर्धारित होता है। जब मानसून के गर्त का अक्ष मैदान के ऊपर होता है तब इन भागों में वर्षा अच्छी होती है। दूसरी ओर जब अक्ष हिमालय के समीप चला जाता है तथा मैदानों में लंबे समय तक शुष्क अवस्था रहती है तथा हिमालय की नदियों के पर्वतीय जल ग्रहण क्षेत्रों में विस्तृत वर्षा होती है। इस भारी वर्षा के कारण मैदानी क्षेत्रों में विनाशकारी बाढ़ें आती हैं एवं जान और माल की भारी क्षति होती है। उष्णकटिबंधीय निम्न दाब की तीव्रता एवं आवृत्ति भी मानसूनी वर्षा की मात्रा एवं समय को निर्धारित करती है। यह निम्न दाब का क्षेत्र बंगाल की खाड़ी के ऊपर बनता है तथा मुख्य स्थलीय भाग को पार कर जाता है। यह गर्त निम्न दाब के मानसूनी गर्त के अक्ष के अनुसार होता है। मानसून को इसकी अनिश्चितता के लिए जाना जाता है। शुष्क एवं आर्द्र स्थितियों की तीव्रता, आवृत्ति एवं समय में भिन्नता होती है। इसके कारण यदि एक भाग में बाढ़ आती है तो दूसरे भाग में सूखा पड़ता है। इसका आगमन एवं वापसी प्राय अव्यवस्थित होता है, इसीलिए यह कभी-कभी देश के किसानों की कृषि कार्यों को अव्यवस्थित कर देता है। मानसून विच्छेद के विभिन्न क्षेत्रों <coughs> में कारण। मानसून विच्छेद के विभिन्न क्षेत्रों में कारण क्या है देखिएगा। पहला कारण, उत्तरी भारत के विशाल मैदान में मानसून का विच्छेद उष्णकटिबंधीय चक्रवातों की संख्या कम हो जाने से और अंतः उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र की स्थिति में बदलाव आने से होता है। पश्चिमी तट पर मानसून विच्छेद तब होता है जब आर्द्र पवनें तट के समांतर बहने लगती हैं। राजस्थान में मानसून विच्छेद तब होता है जब वायुमंडल के निम्न स्तरों पर तापमान की विलोमता वर्षा कराने वाली आर्द्र पवनों को ऊपर उठने से रोक देती है। तो ये तो मानसून अपवर्तन और मानसून विच्छेद देखा। अब ये ऋतुओं के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। Thanks for watching.